नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar में बदले मौसम के मिजाज और लगातार बढ़ती ठंड के बीच अब Patna जिला प्रशासन ने स्कूलों को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है। Patna जिलाधिकारी ने अपने ताजा आदेश में Patna के तमाम निजी और सरकारी विद्यालयों को लेकर के एक आदेश में कहा है कि 16 तारीख तक यानी कि 16 जनवरी तक तमाम शैक्षणिक गतिविधियां बंद रहेंगी। दरअसल बढ़ती ठंड के वजह से यह निर्णय लिया गया है और राज्य में जो तापमान में लगातार गिरावट आ रही है, इन सब के बीच अब जिलाधिकारी चंद्रशेखर की ओर से आज जो आदेश निकाला गया है उसमें कहा गया है कि पहली कक्षा से लेकर के आठवीं कक्षा तक के लेके जितने भी ये विद्यालय हैं, जो उन तमाम जो कक्षाएं वहां संचालित हो रही हैं, उन सब में शैक्षणिक गतिविधियां 16 जनवरी तक संचालित नहीं होंगी। वहीं जो नौवीं और दसवीं और साथ ही साथ जो ऊपरी कक्षाएं हैं उन सब के लिए भी अलग-अलग दिशा निर्देश जारी किया गया है। दरअसल Patna जिला प्रशासन की ओर से आज जो जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर ने ताज़ा आदेश जारी किया है, इसमें कहा गया है कि जो एवं सरकारी विद्यालय हैं, साथ ही साथ इसके अंतर्गत जो प्री School एवं आंगनबाड़ी केंद्र हैं, उन सब में कक्षा 8 तक की शैक्षणिक गतिविधियों को दिनांक 16 जनवरी 2024 तक के लिए प्रतिबंधित किया गया है। वहीं वर्ग 9 से लेकर के ऊपरी कक्षाओं की जो शैक्षणिक गतिविधियां हैं वह पूर्व के आदेश के अनुसार पूर्वाह्न 9 बजे से अपराह्न 3 बजे तक संचालित होंगी। हालांकि इसके लिए भी जो आदेश दिया गया है उसमें कहा गया है कि तमाम जो शिक्षण संस्थान है वहाँ छात्रों को लेकर के तमाम प्रकार की पर्याप्त सावधानी बरती जाए ताकि किसी को भी ठंड से किसी प्रकार का उन पर दुष्प्रभाव नहीं पड़े। वहीं मिशन दक्ष एवं बोर्ड परीक्षा हेतु संचालित की जाने वाली विशेष कक्षाओं के संचालन को भी इससे मुक्त रखा गया है। यानी कि जो प्री School, आंगनबाड़ी केंद्र और इसके अतिरिक्त जो आठवीं तक की तमाम जो शैक्षणिक गतिविधियां, चाहे निजी School हो या फिर सरकारी विद्यालय हो, उन तमाम जगहों पर 16 जनवरी तक अब किसी प्रकार का कामकाज नहीं होगा, यानी कि किसी प्रकार की वहां पढ़ाई नहीं होगी। इस आदेश को लागू करते हुए भी कहा गया है कि यह आदेश 13 जनवरी 2024 से लागू होगा और 16 जनवरी 2024 तक यह फिलहाल प्रभावी रहेगा। तो यह आदेश अब जारी करते हुए दरअसल Bihar में अगर हम ठंड की बात करें और विशेषकर अगर हम Patna जिले में ठंड की बात करें तो Patna जिले में पिछले दो दिनों से तापमान में काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। शीतलहर का भी प्रकोप देखा जा रहा है और यहाँ तक कि जो न्यूनतम तापमान है वह न्यूनतम तापमान 8 से 9 डिग्री के बीच में चल रहा है। इस वजह से जो तापमान में गिरावट आई है तो School जाने वाले तमाम जो बच्चे हैं उनके भी स्वास्थ्य के ऊपर इसका प्रतिकूल असर पड़ने की संभावना पड़ रही है। कई जगहों से अलग-अलग किस्म की खबरें भी सामने आई। तो इन सब के बीच अब Patna जिला प्रशासन ने स्कूलों की गतिविधियों को लेकर के जो ताज़ा आदेश जारी किया है उसके अनुसार 13 जनवरी से 16 जनवरी 2024 तक प्री School, आंगनबाड़ी और पहली कक्षा से लेकर के आठवीं कक्षा तक की जो तमाम विद्यालय हैं, चाहे वह निजी हों चाहे वो सरकारी हों, वहाँ किसी प्रकार की शैक्षणिक गतिविधियां नहीं होंगी, यानी कि विद्यालय में बच्चों के लिए छुट्टी रहेगी। वहीं जो नौवीं कक्षा और उससे ऊपर की कक्षाएं हैं उनके संचालन को लेकर के किसी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया है, यानी कि सुबह नौ बजे से लेकर के दोपहर तीन बजे तक वहाँ कक्षाएं संचालित होंगी। इसके अतिरिक्त जो सरकारी विद्यालयों में मिशन दक्ष, साथ ही साथ जो बोर्ड परीक्षार्थी हैं उनके लिए जो अलग अलग किस्म की कक्षाएं संचालित की जा रही हैं उन सबको भी पूर्व की तरह ही यथावत रखा गया है। लेकिन इसमें भी यह निर्देश दिया गया है कि जो भी बच्चे इन कक्षाओं में आ रहे हैं उनके स्वास्थ्य को लेकर के उन पर किसी प्रकार का कोई प्रतिकूल असर नहीं पड़े, इसलिए पर्याप्त तमाम सुविधाएं वहां बरती जाएं। तो उस स्कूलों को लेकर के यह बड़ी खबर Patna जिला प्रशासन की ओर से, जहां अब आज जो आदेश जारी किया गया है उसके अनुसार 16 जनवरी 2024 तक तमाम जो कक्षाएं हैं उन पर प्रतिबंध लगा दी गई हैं, यानी कि आठवीं तक के जो तमाम विद्यालय हैं उसमें किसी प्रकार की शैक्षणिक गतिविधि 16 जनवरी 2024 तक नहीं होगी।